सुबह सुबह एक कंप्लेंट आ गई washing machine की। कस्टमर के पास मैंने फ़ोन किया, कस्टमर ने बोला है कि भैया washing machine जो है वो बहुत ज़ोरों से आवाज़ कर रही है और उसने हमारे सारे कपड़े ही फाड़ दिए हैं। चलिए चल के चेक करते हैं washing machine में क्या प्रॉब्लम है इस washing machine में। तो दोस्तों ये है वो washing machine जिसकी कंप्लेंट आई थी कि ये चलते हुए आवाज़ करती है और कपड़ों को फाड़ रही है। चलिए इसको टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों चलते हुए ये ड्रायर तो इसका आवाज़ नहीं कर रहा है, लेकिन इसका जो वॉश है वो कंटिन्यू इस तरीके से आवाज़ कर रहा है। इसके पल्सीटर को चेक करते हैं दोस्तों। पल्सीटर में तो ऐसा कुछ लग नहीं रहा है कि कुछ अड़ रहा हो। तो इसके पीछे के पैनल को हम खोल के देखेंगे और चेक करेंगे कि पीछे क्या दिक्कत है इसके अंदर। तो दोस्तों इसके पैनल को तो हमने खोल लिया है और अब चेक करते हैं इसके अंदर क्या मिस्टेक है। तो दोस्तों इसका जो पुली का जो बोल्ट होता है वो लूजिंग हो गया है, जिसकी वजह से पुली में थोड़ा सा प्ले आ गया है और वही उसी के कारण से ये washing machine का जो वॉश है वो आवाज़ करता है। इस पुली के जो नट को हम टाइट करेंगे, हमारे पास फ़िलहाल एडजस्टेबल है जिसकी मदद से इसको टाइट करेंगे। गोटी हैंडल से बड़ी आसानी से ये टाइट हो जाता है, लेकिन एडजस्टेबल से थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो इसको प्रॉपरली टाइट कर देने के बाद में इसको वापस से हम चलाएंगे और फिर से चेक करेंगे कि ये washing machine आवाज़ करती है या नहीं करती। तो दोस्तों इसकी पुली को तो हमने टाइट कर दिया है और ये शर्ट है जो कस्टमर की बता रहा है कि कस्टमर की washing machine ने फाड़ी है। तो दोस्तों चेक करते हैं इस washing machine ने इस शर्ट को क्यों फाड़ा है। चलिए देखते हैं। पहले कस्टमर से पूछते हैं, अधिकतर ये समस्या जो आती है ये मिसयूज की वजह से आती है।
थोड़ा बहुत नो करो।
पानी तो डाले करो, हम बताओ, देखो यार ऐसे लिख रहा ना, यहाँ तक ऐसे लिख रहा ना, यहाँ तक पानी डाले करो हम।
अब यार भाई जन दी जन ठीक है तक तुम।
काय को धनी नहीं नुकी, यहाँ से डाल दो आप, यहाँ पे छंडा दो, हमारे छेड़ तो कभी कभी यहाँ पे।
तो कस्टमर ने हमको बताया है इस washing machine में वो कम पानी का इस्तेमाल करते हैं, जिस वजह से ये शर्ट फटी है दोस्तों, अन्यथा इस washing machine में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई washing machine इस्तेमाल करो तो उसके अंदर इतना पानी तो होना चाहिए कि कपड़े उसके अंदर तैरते रहें, जिससे कपड़े फटे ना।